हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज जो मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ, वे बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज की हमारी जानकारी होने वाली है, हम ऐसा क्या करें जिससे गुलाब के पौधे पर ज़्यादा से ज़्यादा फूल आएँ और वे भी बिना एक भी रुपया खर्च किए। इसके अलावा जो आपका पौधा है, वे भी स्वस्थ रहे और जो आपका गार्डन है, वे गुलाब के फूल के पौधों से मस्त रहे। तो दोस्तों, आज मैं आपको छह ऐसी जानकारियाँ देने वाला हूँ, जिनको अगर आप अपने गुलाब के पौधे पर आजमाते हैं तो आपके पौधे में बहुत सारे फूल आने वाले हैं और आपका इसमें बिल्कुल खर्च होने वाला नहीं है। तो बने रहिए मेरे साथ इस पूरे वीडियो में। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, उसमें कोई पैसा नहीं लगता है दोस्तों, बस हमारा मोराल बढ़ जाता है। बस इतना ही आपको ये काम करना है। तो आइए मैं आपको एक एक करके छः टिप्स देता हूँ और आप उनका यूज कीजिए और अपने गुलाब के पौधे को स्वस्थ, मस्त और फूलों से भरा हुआ बनाइए। तो दोस्तों, जो आज की पहली टिप आपके लिए होने वाली है, वे टिप ये है कि आपको सबसे पहले सुबह सुबह आठ से नौ बजे के बीच में अपने गुलाब के पौधे को नहला देना है। अब आप बोलोगे ये क्या बोल दिया, इंसान अपना नहाना छोड़ के गुलाब के पेड़ को नहलाएगा। जी हाँ दोस्तों, मैं ये सही बोल रहा हूँ। अप्रैल, मई और जून, इन तीन महीनों के लिए दोस्तों ये ट्रिक आपके बहुत काम आने वाली है। वैसे तो ज़्यादातर लोगों के द्वारा ये बोला जाता है कि आप गुलाब के के पेड़ों को जो है जहाँ पर ज़्यादा धूप आती है, अच्छी धूप आती है, वहाँ पर लगाएं। ये बात सही है दोस्तों, लेकिन क्या आप जानते हो मई जून के महीने जो होते हैं बहुत ही गर्मी के होते हैं, इससे ये पौधा झुलस जाता है। हालांकि इसमें पौधे इसमें पौधे में फूल आने का टाइम होता है, लेकिन फिर भी ये पौधे ज़्यादा फूल आपको नहीं देते, क्योंकि ये गर्मी में सर्वाइव करने में इनको भी दिक्कत होती है, जैसे हमको होती है। अगर सुबह सुबह आप अपने गुलाब के पेड़ को नहला देते हैं स्प्रे के द्वारा साफ पानी से, इनकी डस्ट भी चले जाएगी। अगर इनमें कुछ इस तरीके के कीट वगैरह जो होते हैं, जो अंडे वगैरह दे देते हैं, तो ये भी धुल जाएंगे और इसके अलावा पेड़ को ताजगी मिलेगी, पानी मिलेगा, वे बहुत ही अच्छा ग्रोथ करने वाला है। आप मेरी इस बात को माने ना या ना माने, लेकिन ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है, इसको आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए। अब दोस्तों, जो मैं आपको एक और सेकंड जानकारी देने जा रहा हूँ, वे भी बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। वे जानकारी यह है दोस्तों, अगर आपकी मेरे ये जो पौधा है इसमें आप देख रहे होगे, एक में फूल सूख गया है और एक में सूखने की तैयारी में है, एक दो दिन में ये भी सूख जाएगा। तो जिस टहनी पे दोस्तों एक ही फूल आया हो, आपको उस टहनी को भी ज़्यादा दिनों तक नहीं रखना है। फूल लेने के बाद आपको इस टहनी को जो है यहाँ से काट देना है।
अगर आप देखते हो कि इसमें कोई फूल आने की गुंजाइश है बची हुई, तभी आप इसको रखिए, अन्यथा आप इसको काट दीजिए। अगर आप इसको नहीं काटते हैं दोस्तों तो ये टहनियाँ अपने आप को सर्वाइव करने के लिए आपके पौधे में जो आपने न्यूट्रिशन वगैरह दिए हैं, उनको ले लेगी और पौधा जल्दी से ग्रोथ नहीं करेगा, उसमें ज़्यादा फूल भी नहीं आएँगे और आप सोचोगे कि हमारे पौधे में फूल नहीं आ रहे हैं। तो ये आपके लिए हो गई सेकंड जानकारी। तो दोस्तों, अब मैं आपको जो तीसरी जानकारी देने वाला हूँ वो ये है कि ख़ास तौर पर जब गर्मी का मौसम आने वाला होता है और आपके गुलाब के फूल या तो आने वाले हैं या फिर आ रहे हैं, उस वक्त आप देखोगे, जैसा कि आप मेरे इस पौधे पर देख ही रहे होगे, बढ़िया धूप खिली है और बढ़िया से दिख भी रहा है। ये इसमें बहुत सारे कीड़ों ने अंडे भी दे दिए हैं और ये छोटे छोटे कीट जो हैं दोस्तों, अगर नज़दीक से आपको बढ़िया से सॉरी, डिस्प्ले थोड़ा अलग हो गया था तो ये आप देख सकते हो, ये छोटे छोटे कीड़े जो हैं इसमें हो रहे हैं। जब आप इस वीडियो को जूम मार के देखोगे तो आपको ये सब बढ़िया से दिखाई देंगे। तो ये कीट जो हैं हमारे फूलों को नुकसान पहुंचाते हैं, नए आने वाले पौधे को, फूल को नुकसान पहुंचाते हैं, आपके पेड़ के पत्तों के रस को सोख लेते हैं, जिससे आपका पेड़ वीक हो जाता है और कुछ समय बाद वे सूख भी सकता है या आपको कम फ्लावरिंग करेगा। तो दोस्तों, इससे बचने के लिए अलग अलग सलाहें दी जाती हैं। कई लोग कहते हैं कि आप नीम का ऑयल डालिए, लेकिन मेरा मानना यह है कि हर कीट नीम के ऑयल से भाग नहीं सकता और ख़त्म भी नहीं हो सकता है। अब आजकल के समय में बहुत सारे कीट हो गए हैं, तो इसलिए आप अगर कोई होममेड कीटनाशक बनाना जानते हैं, जैसे गौमूत्र और नीम के पत्तों को कुछ समय तक भिगा के रखने से भी कीटनाशक बनते हैं, कुछ और चीज़ें भी उनमें डाली जाती हैं जो आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं धीरे धीरे बताऊंगा, तो आप उनको डाल सकते हैं। ये आपके लिए एक फ्री का कीटनाशक होगा। और अन्यथा आप ऐसा नहीं कर सकते तो आप शॉप में जा कर के जो गुलाब के पौधे के लिए कीटनाशक होता है वे मांग सकते हैं और इन पर डाल सकते हैं। आपका पौधा बच जाएगा, फूल बड़े बड़े आएंगे। ये दोस्तों आपके लिए तीसरी जानकारी। तो दोस्तों, अब हम आपसे चौथी जानकारी के बारे में बात करते हैं। चौथी जानकारी यह है कि आपको अपने पौधे की सॉफ्ट प्रूनिंग करनी है। प्रूनिंग दो प्रकार की होती है, सॉफ्ट और हार्ड। जिस समय फूल आ रहे होते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया, जिन टहनियों में फूल नहीं हैं आप उनको काट दीजिए, हटा दीजिए, या फिर आप थोड़ी सी ज़्यादा प्रूनिंग करना चाहते हैं तो पौधे को ऊपरी भाग से हल्की फुल्की प्रूनिंग कर दीजिए, वे सॉफ्ट प्रूनिंग में आती है। तो सॉफ्ट प्रूनिंग से भी आपका पौधा अच्छा बढ़ेगा नए नए कल्ले और फूल उसमें आएँगे। तो इस तरीके से ये एक जानकारी और पूरी हुई। तो दोस्तों, पांचवी जानकारी भी प्रूनिंग से रिलेटेड ही होने वाली है। तो आपको क्या करना है, असमय अपने पौधे की प्रूनिंग नहीं करनी है। भरी गर्मी में अभी आप इसकी प्रूनिंग नहीं करेंगे। बहुत ज़्यादा जाड़ों में जब कोहरा घना आए रहता है, उस समय भी प्रूनिंग नहीं करनी है। जब पाँच सात छः दिन की बरसातें लगातार लग जाती हैं, पानी लगातार बहता है, उस समय भी प्रूनिंग नहीं करनी है, क्योंकि ऐसे अनिश्चित मौसमों में आपका पौधा जो है सर्वाइव नहीं करता, उल्टे आपको नुकसान होता है। उसमें फंगल वगैरह लगती हैं, फिर आपको फंगल नाशक डालना होगा और हो सकता है वे सूख भी जाए। तो दोस्तों, एक अन्य और जानकारी भी है जो मैं आपको देना चाहूँगा, वे ये है कि सॉफ्ट और हार्ड प्रूनिंग तो मैंने आपको बता ही दी, प्रूनिंग सबको पता ही होती है। लेकिन एक चीज़ और है दोस्तों, जैसा कि आप इस पौधे पर देख रहे होंगे, ये एक कल्ला बाहर से आया हुआ है और ये जो मैंने उंगली लगाई है ये कल्ला अंदर की ओर से आया है। तो दोस्तों, जहाँ पर कल्ला अंदर की ओर से आए हो, आपको जस्ट इससे ऊपर से प्रूनिंग करनी है। अगर आप ऐसा करेंगे तो ये जब कल्ला ग्रो करेगा दोस्तों, ये अंदर की तरफ जाएगा और जब आप ऐसे पूरे पेड़ की प्रूनिंग कर देंगे तो सारे कल्ले जब अंदर की ओर से ऐसे और ऐसे जाएँगे तो दोस्तों आपका पेड़ देखने लायक बनेगा। आप उसको आसानी से बाँध भी सकते हो और वो देखने में बहुत अच्छा लगेगा। लेकिन अगर आप जो बाहर को जाते हुए कल्लों की प्रूनिंग कर देते हैं तो ये बाहर की तरफ को जाएगा और आपके लिए संभालना इसको बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।